Hello everyone, welcome back to our channel Billion Education, where we aim to reach and teach billion population. So guys, स्वागत है आपका हमारे चैनल पे। तो अब हम कर रहे हैं आपका logic. जी हाँ, बड़े दिनों से रिक्वेस्ट थी इसकी कि सर logic स्टार्ट कर दीजिए, तो ये logic चैप्टर हम लोग, अरे logic subject आपका शुरू कर रहे हैं। अच्छा, अब logic क्या भैया, जैसे नाम में हम लोग बोलते हैं डे टू डे लाइफ में भी यूज करते हैं कि अरे logic लगाना। logic का मतलब सिंपल सा क्या बोल सकते हैं हम लोग कि कुछ रैशनल साइंटिफिक थिंकिंग, सोच समझ की जो सही हो वैसा वाला थिंकिंग लगाना, तो वही हम लोग पढ़ेंगे। अब ये ब्रांच है खुद फिलॉसफी का, ये फिलॉसफी का एक ब्रांच है। आप लोग को पता है फिलॉसफी ने सबको जन्म दिया है, तो वैसे ही फिलॉसफी ने जन्म दिया है logic को। वो सोचने का तरीका जहाँ पे थोड़ा थोड़ा रैशनल रहता है, साइंटिफिक थिंकिंग हो, तो उसे logic ही बोल देते हैं। तो बहुत कुछ जानने को आगे चैप्टर में, तो मेक श्योर करना आप इसे दोस्तों में शेयर जरूर करना, खुद सब्सक्राइब करना हमारे चैनल को और लाइक जरूर करना, भरपूर प्यार दिखाना अपना, ठीक है। चलिए पहला चैप्टर शुरू करते हैं, nature of logic. कि भैया logic है कैसा, क्या है ये, पानी है, ये सॉलिड है या गैस है, क्या है क्या ये, ऐसे ही मजाक कर रहे हैं। तो चलिए chapter 1, nature of logic. Bad reasoning as well as good reasoning is possible and this fact is the foundation of practical side of logic. Charles Sanders Peirce, ये अमेरिकन फिलोसोफिस्ट हैं, प्रैग्मेटिस्ट की थियरी दी थी इन्होंने, जहाँ पे ये लोग बोलते हैं कि फिलोसफी एक होती है थॉट की, एक होता है करके दिखाने की, तो वो एक्शन वाले पार्ट को प्रैग्मेटिज्म बोलते हैं। तो ये उनके प्रोपाउंडर हैं, उसी में थियरी देते रहते हैं। तो इसी तरह से बोलते हैं कि देखिए प्रैक्टिकल यहाँ पे भी डाल दिया कि प्रैक्टिकल साइड ऑफ logic को, तो बोलते हैं अच्छी रीजनिंग भी हो सकती है किसी चीज़ की, खराब रीजनिंग भी हो सकती है। तो यही रीजनिंग के बेसिस पे एक अलग हम लोग सब्जेक्ट ही शुरू कर देंगे, that's a logic. So did you know that that logic is a branch of philosophy? जी हाँ, जानते होंगे। Logic developed independently in India, बिना किसी के इन्फ्लुएंस के अपने आप इसमें लोग शोध करते चले गए। Ability to reason is the unique characteristics of man. यही तो कर रहे हैं हम लोग जिंदगी जब से पैदा हुए। रीजन क्या है, सत्य क्या है और रीजन क्या है। Logic will train you to reason correctly, ध्यान रखिए करेक्टली, ये नहीं कि इनकरेक्टली, कुछ भी नहीं बोल देना है। You need not have formal training in logic to use the rules of logic and reason correctly. यहीं से शुरू कर दिए, बोलता है जरूरी नहीं कि आप लोग बचपन में पढ़े या नहीं पढ़े, यूज हम लोग डे टू डे लाइफ में करते ही रहते हैं। चलिए, logic is traditionally classified as a branch of philosophy. Philosophy का ब्रांच है भैया।
ठीक ठीक बता दो भैया, फिलॉसफी ही है। Philosophy is fundamental of all spheres of human inquiry. तो इसी को तो ये देखिए, इसीलिए तो इसको क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं मदर ऑफ ऑल सब्जेक्ट। ये माँ है जिसने और बाकी सब्जेक्ट को पैदा किया है। सो, वही है कि ह्यूमन की जितनी इंक्वायरी है सब की सब फिलॉसफी में आ जाती है। And logic is the basis that strengthens philosophical thinking. Strengthen कैसे, कैसे स्ट्रेंथन कर देता है? देखिए फिलोसॉफिकल किसी चीज को हम लोग कब बोलते हैं कि वो सही है, जब उसकी वैलिडेशन हो जाए। जैसे कि मैं बोल रहा हूं कि कोई बोल दे कि भैया धरती सौ साल में खत्म हो जाएगी, सही बात है, वैलिडिटी दिखाइए उसकी, रीजन बताइए उसके लिए। अगर आपने सही सही रीजन दे दिए, आपने कोविड को लिंक कर दिया, वर्ल्ड में डिजास्टर को लिंक कर दिया, तो बता दिया कि एक टाइम टेबल इतना होगा, तो आप सही हैं, आप logic के पार्ट हैं, वेलकम टू logic फैमिली, ठीक है। तो इस तरह से स्ट्रेंथन होता है कोई सब्जेक्ट जब उसकी करेक्टनेस बढ़ जाती है, फैक्ट बढ़ जाता है, ठीक है। In philosophy one needs to think clearly. हम तो लाइफ में सोच ही नहीं पाते हैं, चलिए कम से कम logic में क्लियरली सोचेंगे। To deal with most fundamental questions related to our life and this universe. तो भैया फंडामेंटल मतलब बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन बहुत ही बेसिक है, इसे बोलते हैं फंडामेंटल, और जिसके बिना हम लोग रह भी नहीं पाएंगे। तो फंडामेंटल वर्ड में तीन चार वर्ड छुपे होते हैं, बहुत सिंपल है, दूसरी बहुत इंपॉर्टेंट है, और तीसरी चीज इसके बिना हमारी जिंदगी अधूरी अधूरी है। तो चुल सब में है जिसे जानने का। तो हम लोग बात वही कर रहे थे कि अगर आपको अपने बारे में और वर्ल्ड के बारे में या यूनिवर्स के बारे में भैया जानना है, अब देखिए अपने बारे में कि मैं क्या हूँ, आत्मा क्या है, ये सब भी ठीक है, बायोलॉजिकल लेवल पे भी ये सपोर्टिंग मानिए, हर सब्जेक्ट में लॉजिकल रीजनिंग सपोर्ट आएगा ना, तो ऐसे आप समझ सकते हैं। तो आपको क्लियर थॉट रखना है, this branch is not like कि पूरा जो सोच रहे हो सोचो, क्लियर थॉट से सोचो तो सारी चीजों का आंसर मिलेगा। Use of principles of logic in thinking, reasoning and argument is central to the practice of philosophy. देखिए प्रैक्टिकल साइड ही है, ये प्रैक्टिकल साइड है। अगर फिलोसफी को एक होता है फिलोसफी को पढ़ना, समझना, उसके बाद होता है अप्लाई करना, फिर मिस्टेक होती है, फिर से हम कुछ करेक्टनेस करते हैं, फिर उसे समझते हैं, फिर उसे अप्लाई करते हैं। तो इस तरह से हमारी थॉट, हमारे एक्शन कंप्लीट होते जाते हैं। कोई भी चीज़ ले लीजिए, जैसे कि समझिए मैं साइकिल चलाना चाहता हूँ, तो साइकिल चलाने के लिए पहले मैं दिमाग में सोचता हूँ कि अच्छा किसको साइकिल में ऐसे पैडल मारना सोचता हूँ, फिर मैं चलाने जाता हूँ एक्चुअली दोस्त की मदद से, फिर गिर जाता हूँ। फिर अगली बार मैं फिर से समझ जाता हूँ कि अच्छा अगली बार ये बैलेंस का इशू हुआ था, अरे ये रोड सही नहीं है, मैं मेरे को सही रास्ते पे पहले सीखना चाहिए, उबड़ खाबड़ रास्तों पे पहले क्यों सीख रहा हूँ मैं। इस तरह से करेंगे और एक दिन साइकिल चलाना सीख जाएंगे। अब साइकिल चलाने को आप चाहिए तो लेके जाइए ओलंपिक्स तक या फिर अपने घर के निजी कामों तक, यह आप पे डिपेंड करता है। यही मजा है जिंदगी का, फिलोसफी यही चीज करती है, उठो बैठो गिरो, फिर उठो बैठो गिरो, इस तरह से चलता है। सो प्रैक्टिस है ये, प्रैक्टिस करना किसी भी चीज को जो सोच रहे हैं उसको। फिलोसफी क्या है, थॉट्स का एक बुक है, तो जो फिलोसफी में लिखा है उसको प्रैक्टिस कैसे करें, तो ये सब हम लोग करते हैं ना, थिंकिंग, रीजनिंग और आर्ग्यूमेंट। भैया आर्ग्यूमेंट में अगर रीजनिंग दे दिए, आप बोल सकते हो बड़े बड़े शहंशाहें, राजाओं और बड़े बड़े नेताओं को आप गिरा सकते हो जमीन पे, अपने आवाज के दम पे। जी हाँ, आवाज की वैल्यू होती है। अगर कल को कोई बोल दे, कोई भी नेता बोल देगा कि धरती समाप्त होगी, देखिए भले ज़्यादा दिनों के लिए ना, लेकिन उस क्षण के लिए तो सबके अंदर डर पैदा हो जाएगा। आवाज में होना बचिए, तो वो प्रैक्टिस हो गई। चले आर्ग्यूमेंट में, चलिए। In ancient times logic originated and developed in India. हमारे प्यारे भारत में डेवलप हुआ। ग्रीस, इंडिया के साथ ग्रीस जुड़ा रहता है, और चाइना जिसे हम समझते हैं कि चुल्लू है पहले से, लेकिन चाइना हर जगह स्टार्टिंग से ही भैया स्मार्ट बॉय रहा है। आज भी स्मार्ट बॉय है हाउस में, पहले भी स्मार्ट बॉय था। The beginning of modern logic as a systematic study can be traced back to the Greek philosopher Aristotle ji. हर चीज टोटल बाय टोटल यही लोग बताते हैं। आप देखोगे तो ग्रीक वाले ही, ग्रीस के लोग जो रहते हैं उन्हें ग्रीक बोलते हैं। 384 टू 322 बीसी इनका जीवन काल था, बीसी बिफोर क्राइस्ट, मतलब आज हम लोग 2020-21 में हैं। जी हाँ, उससे भी पहले 300 से साढ़े चार, चार सौ साल तक पहले तक। तो बोलते हैं कि जब पढ़ना लिखना अच्छे से पहले सोचते थे लोग कि अरे भैया क्या बेतुकी बात कर रहे हो, ठीक ठीक बात करो, तो ऐसे सोचते थे, करते थे, ये सब चालू था कि ठीक ठीक बात करो, लेकिन इसे पढ़ना, पढ़ाना, लिखना, रहाना भी नहीं आता, तो तब नहीं आता था किसी को। लेकिन एरिस्टोटल ने स्टार्ट किया। Aristotle is regarded as the father of logic. देखे मुझे इसी लगे हाथ बता देना फादर ऑफ फिलोसफी कौन है। The development of logic throughout the world is mainly influenced by, पूरे वर्ल्ड में एरिस्टोटलियन logic.
Except in India and China where it developed independently. ये उनसे इन्फ्लुएंस्ड नहीं था, हमारा खुद का शुरू हुआ। इसलिए हम लोग पहले बोले कि इंडिया में ये इंडिपेंडेंटली डेवलप हुआ, ऐसा नहीं था, हमको नहीं पता था कि बाजू में चल रहा है। जैसे कि हम लोग भी आ, शुरू कर दें कुछ नया साइंस और पता ना रहे कि वर्ल्ड में भी चल रहा है, ठीक है, तो उस तरह से हुआ था। Logic originated in ancient India, मतलब पुराने भारत में हमारे, जब वैदिक वैदिक काल थे, and continue to develop till early modern times. Early modern times तक, मतलब ये जो हमारे ब्रिटिश आते हैं उनको मॉडर्न टाइम बोलते हैं, वहां तक भी डेवलप हो रहा था। The Indian logic is represented by Nyaya school of philosophy. Nyaya school of philosophy बहुत खतरनाक फिलोसफी है। अच्छा, आप जब पाओगे न्याय फिलोसफी, पतंजलि की philosophy, that is yoga philosophy, आप एक चीज पाओगे कि सब लोग पढ़ते वक्त सोचते हैं कि ये चीज हम लोग जिंदगी भर होना चाहिए हमारे साथ। जरूरी नहीं है कि वो फिलोसफी जो थिंकर ने दी है, ये लिख, ये अच्छा, ये सब क्या आता है, एक सब जैसे समझे कि मैं हूँ, मैं लिख दूं बिलियन फिलोसफी, ठीक है, बिलियन का करके कर कुछ कर दूं, अब फेमस भी हो जाए तो वो फिलोसफी है, लेकिन वो मैंने लिखा है, मैंने 10 15 20 हजार कितने भी लोग रहे उनसे मिलके बातें करके जीवन के एक्सपीरियंस को उसमें लिखा है। अब जरूरी नहीं है कि पढ़ने वाले के हर क्षण में, हर, हर पर्टिकुलर टाइम पे वो फॉलो करे, नहीं, किसी टाइम पे फॉलो करता है। हाँ, लेकिन अब समझिए चार पांच फिलोसफी, एक बिलियन की हो गई, ऐसे ही एक न्याय की हो गई, और सबकी सबकी अलग फिलोसफी, तो आप पाओगे आपके जीवन में थोड़ा थोड़ा फिलोसफी सबका आ रहा है, लेकिन एक डोमिनेटिंग सब्जेक्ट रहता है, एक डोमिनेटिंग फिलोसफी आपके पास रहती है, ठीक है। या तो किसी चीज़ का किसी टाइम में इंपॉर्टेंस होता है, मुझे लगता है मेरे हिसाब से न्याय दर्शन का बहुत सही इंपॉर्टेंस होता है। थोड़ा प्रमाण और ये सब के बारे में थोड़ा सुनना, जब आएगा आगे तो मैं बताते जाऊंगा, ठीक है। चलिए समझिए, न्याय दर्शन मतलब फिलोसफी बोलते हैं, बुक है लिखी गई है, the Nyaya Sutras of Akshapada Gautam second century constitute the core text of Nyaya school, ठीक है, तो ये लिखा गया है उनके द्वारा। इन महाभारत, भारत में काव्य बोलते हैं इन्हें या इतिहास बोलते हैं। काव्य क्या होते हैं? जहाँ पे कहानियां कही जाती हैं पुरानी, तो इसमें दो हैं, महाभारत और रामायण। ये रिलीजियस बुक नहीं मानी जाती, भले डिबेट हो सकता है कि सर है कि नहीं है, मैं इंडिया का स्टैंड बता रहा हूँ, इंडियन गवर्नमेंट का स्टैंड बता रहा हूँ। इसे हम रिलीजियस बुक नहीं मानते, ये इंडिया की क्लासिकल पुरानी बुकें हैं। Arthashastra of Kautilya Chanakya, we find reference of Anvish अन्वीक्षिकी एंड तर्क, school of logic in India. So आप लोग को बहुत इंपॉर्टेंट आंसर राइटिंग में किन किन बुकों में इसका हमें जो रेफरेंस है वो दिखाई देता है। एक पहले तो अगर इंडिया के बाहर तो एरिस्टोटल, पूरे वर्ल्ड में एरिस्टोटल का इन्फ्लुएंस है। इंडिया इंडिपेंडेंटली कैसे डेवलप हुआ, तो पहला न्याय दर्शन या न्याय फिलॉसफी की बात करना है। उसके बाद आप लोग महाभारत में भी देखोगे कि वहाँ पे बहुत सारा था, जब आप लोग देखते हो खुद शो आते हैं तो आप लोग देखे रहेंगे कृष्ण का और वो सब आर्ग्यूमेंट्स रहते हैं, धर्म अधर्म, ठीक है ना। फिर इसी तरह से आप देखो what is dharma, following the law, what is अधर्म, नॉट फॉलोइंग द लॉ। तो जो साइन का लॉ है तो उसे फॉलो करने को धर्म कहते हैं, और एक मानव धर्म होता है। इसी तरह से अलग अलग ले सकते हो महाभारत और फिर चाणक्य कौटिल्य की बुक अर्थशास्त्र में इनके रेफरेंस मिलते हैं। तर्क मतलब क्या होता है आप लोगों को मालूम है ना, logic देना, तर्क भी तर्क हम लोग बोलते हैं ना। और अन-, अन्वीक्षिकी क्या होता है, जनरली इसका मीनिंग ऐसे लिख सकते हैं, रीजन ढूंढना, पता करना, ये ठीक है। For the formulation of Sanskrit, Sanskrit बोलना चाहिए लेकिन संस्कृत बोलने में ठीक लग जाता है थोड़ा। ग्रामर, पाणिनि, पाणिनि ने व्याकरण लिखा था, संस्कृत ग्रामर को व्याकरण, व्याकरण इन्होंने लिखा था, ध्यान रखिए बहुत इंपॉर्टेंट है। आ, वेदास के बाद ये सब बुकें बहुत इंपॉर्टेंट पड़ती है। पाणिनि वाली और न्याय दर्शन वाली बहुत रिसेंट, आ, मतलब पुरानी है। अर्थशास्त्र बाद में आया, और ये क्या नाम है इनका, अर्थशास्त्र हो गया। महाभारत भी बहुत पुरानी है। Develop a form of logic which is similar to modern Boolean logic, ये सब के बारे में हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में जानेंगे, क्योंकि और इंट्रोडक्शन है जिसमें हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में logic के बादशाह, जिसको मुझे लगता है कि बुद्धा से बड़ा कोई नहीं था। बुद्धा के बारे में बहुत कम बताते हैं सब, मतलब बुद्धा जैसा सिर्फ शांति का दिखाते हैं, बुद्धा की थियरीज नहीं बताते कि बुद्धा बोलते क्या थे, करते क्या थे, ये सब बताइए ना, रादर देन सिर्फ, उम, ऐसा बुद्धिज्म पढ़ा देते हैं। बुद्धा को लेके हम बुद्धिज्म पढ़ाएंगे ना, बहुत मजा आएगा। तो स्कूलों में कॉलेजों में दिक्कत चालू है कि लोग गलती कर रहे हैं कि बुद्धा बताए बुद्धा सोते कैसे थे, क्या बुद्धा को डांस पसंद था, ये सब रेफरेंसेस बताइए, मजा आएगा, लोगों का इंटरेस्ट जागेगा। अब पर्सनालिटी के बारे में जान जाते हैं तो थॉट भी जान जाएंगे कि अच्छा बुद्धा ऐसा तो सोच सकते ही है, ठीक है। तो ये सब के बारे में क्या है ये डिटेल में हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में जानते जाएंगे, ठीक है। ये देखिए कन्फ्यूशियस चाइना, ये देखिए मोजी मास्टर मो, ठीक है, ये सब चाइनीज है, ये देखिए, ये सब हम लोग जानेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। अगर वीडियो अच्छा लगा हो गाइस तो ज़रूर सपोर्ट दिखाना अपना, क्योंकि ये नई सीरीज़ है, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना, शेयर कर देना व्हाट्सएप इंस्टाग्राम पे, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, till then bye bye, have a great and nice day ahead. Sayonara, लेकिन वादे के साथ भैया जरूर मिलेंगे दोबारा।